हेलो दोस्तों, आज फिर सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छी kitchen के लिए टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ, जो कि आपके काम को आसान कर देगा। आ, मटर छीलना हो चाहे आटा गूँथना हो, बहुत ही आसानी से आप उसे कर लेंगे। ठंडियों में हर किसी को परेशानी होता है, ठंडियों में ऐसे ही ज़्यादा ठंडी लगता रहता है और काम के कारण से आ, समय भी बहुत छोटा होता है। तो चलिए हम लोग फर्स्ट टिप्स देख लेते हैं कि क्या है। जैसे कि मटर छीलना होता है दोस्तों, हम जब हम एक एक करके छीलते हैं ऐसे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो उसके लिए बहुत ही अच्छी टिप्स है। आप पानी को ऐसे गर्म होने के लिए रख दीजिए और जब पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें आप मटर को डाल दीजिए और थोड़ी देर ढक दीजिए उसे। और उसे हल्का थोड़ी देर ढकने के बाद हम इसे करीब पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ दीजिए और उसके बाद इसे हम निकाल लेंगे। सर्दियों में मटर छीलने में बहुत टाइम लगता है, मटर का काफ़ी ज़्यादा मिलता है और मटर हम खरीद कर भी लाते हैं, पर टाइम नहीं होता है उसको छीलने के लिए। अगर हम छील के तुरंत उसे रख देते हैं तो बहुत ही आसानी से हम उसे फटाफट से सब्जी बना सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हल्का सा जब ठंडा हो जाए तो हम इसे एक हाथ में ही ऐसे करेंगे, इसका छिलका बड़ी आसानी से निकल जाता है और सारे मटर को आप आसानी से छील सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से छील रहे हैं ना, तो ऐसे फटाफट से आप सारे मटर को बहुत जल्दी कम टाइम में छील डालेंगे। पाँच मिनट में तो आप इतना मटर को छील ही डालेंगे। बहुत ही अच्छी टेक्निक है, इसे एक बार ज़रूर आजमाइएगा। अगर आप कोई टेक्निक और आजमाते हैं मटर छीलने के लिए जिसमें आप फास्ट काम कर सके तो प्लीज़ मुझसे मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो देखिए कितना अच्छा टेक्निक है ना, तो ऐसे ही आप भी सारे मटर को छील सकते हैं। एक बार इस ट्रिक को अपना अपना कर ज़रूर देखिएगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। ये तो नेक्स्ट टिप है दोस्तों आटा को लेकर। आटा जो होता है दोस्तों, अगर हम उसे छलनी से ऐसे छानते हैं तो आटा जो है बीच बीच में मतलब गांठ जैसे हो जाता है, जो कि परेशानी होता है, उसे फोड़ना पड़ता है। तो सबसे अच्छा ये है कि हम इसे इसमें कुछ सिक्के डाल देते हैं। सिक्के को साफ़ सुथरा पहले धो लीजिए, साफ़ कर लीजिए, उसके बाद अभी कुछ सिक्के को अब इसमें डाल देंगे सूखा पोंछ के। फिर जब आप, आप आटा ऐसे छानेंगे तो देखिए आटा कितनी आसानी से निकल जाता है। सिक्का जो है वजन होता है, वजन के कारण से आटा जो है बिल्कुल भी रुकता नहीं है छलनी में और सभी आटा अच्छे से छन जाता है। और ये देखिए कितने अच्छे से आटा छन गया है और रोटी बनाने के लिए तैयार है। इस टिप्स को ज़रूर आप भी आजमा कर देखिएगा। अगर कोई टिप और है तो आप मुझे शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए तीसरे टिप को देख लेते हैं। तीसरा टिप है नींबुओं को लेकर। सर्दियों हो, सर्दी का सीज़न हो चाहे कोई भी सीज़न हो दोस्तों, नींबू तो हमेशा मिलता है। नींबू हर घर में आता है, सलाद के लिए या फिर नींबू पानी के लिए या फिर कुछ रेसिपी के लिए बहुत सारे आ, मतलब यूज़ होता है। तो नींबू को ज़्यादा दिन स्टोर कैसे करें, उसके लिए बहुत ही अच्छा टेक्निक होता है। ताज़ा नींबू अगर आपके पास लेके आए तो उसे अच्छे से सूखा पोंछ लीजिए और ऐसे कोई पेपर में इसको लपेट लीजिए। एक एक नींबू को अलग अलग ही लपेटना है, एक एक साथ सभी नींबू को नहीं करना है। अकेले अकेले एक एक नींबू को ऐसे कोई भी पेपर में आप ऐसे लपेट लीजिए और सभी को लपेटने के बाद आ, किसी भी पॉलीथीन के अंदर सभी को अच्छे से डाल दीजिए और इसे आप महीने दो महीने भी आप स्टोर करके रखेंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा दोस्तों। जब एकदम ताज़ा नींबू जब लाए रहते हैं वो बिल्कुल ताज़ा रहता है। तो चलिए अगले टिप देख लेते हैं। तो अगले टिप है दोस्तों, यहाँ पर वॉशिंग मशीन में हम जब कपड़ा धोते हैं उसको लेकर है। कपड़े जब हम धोते हैं तो कभी-कभी लगता है कि कपड़े अच्छे से साफ़ नहीं हो रहा है, तो इसके लिए बहुत ही अच्छा टेक्निक है। ऐसे एल्युमिनियम फॉइल होता है, उसको थोड़ा सा तोड़ के काट के ऐसे दो फ, फ, दो हम बॉल टाइप से इसको बना लेते हैं। आ, दो ही काफ़ी होगा, ज़्यादा नहीं है। अब इसमें कुछ गंदे जो भी कपड़े जो आपको धोना है वो आप इस वॉशिंग मशीन में डाल दीजिए। इस ट्रिक को आप इस वॉशिंग मशीन में भी कर सकते हैं, फ्रंट लोड हो चाहे टॉप लोड हो या फिर सेमी ऑटोमेटिक में भी आप करके देख सकते हैं। तो ये देखिए सभी कपड़े को मैं यहाँ पे डाल देती हूँ और ये जो बॉल्स है उसे भी हम इसी के साथ डाल देते हैं और इसे बंद कर दीजिए। और उसके बाद जो भी डिटर्जेंट वगैरह आप जो भी डालते हैं वो डाल दीजिए।
तो मशीन चलाने दिखा रहे चालू कर कर ले।
जैसे कि मैं यहाँ पर लिक्विड वाला इस्तेमाल करती हूँ और इसमें आपको डेटॉल वगैरह जो डालना है, जो भी आपको डालना है वो भी आप डाल सकते हैं, नील वगैरह लगाते तो जो भी।
चल बंद।
अब इसके बाद देखिए धोने के बाद मैं इसे दिखाती हूँ। पंद्रह मिनट मैंने क्विक वॉश में धोया है इसे और ये देखिए कपड़े में थोड़ा सा शाइनिंग आ जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा शाइनिंग आ गया है। ये देखिए ये वाला देखिए टी शर्ट भी कितना एकदम अच्छा मतलब शाइनिंग कर रहे हैं ना, तो बहुत ही अच्छा टेक्निक है। इसे भी आप आजमा कर देखिएगा, कपड़े बहुत अच्छे से धुलता है। जब आप ऐसे एल्युमिनियम को डाल देते हैं, एल्युमिनियम फॉइल को ऐसे करके, तो बहुत ही अच्छे से आपका कपड़ा में एक बहुत ही अच्छा शाइनिंग आ जाता है। कपड़ा जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे से धुल धुल जाता है। तो एक बार इस ट्रिक को ज़रूर आजमा कर देखिएगा। और भी अगर आपके पास कोई अच्छी सी ट्रिप है तो मुझे शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आई होप आप लोगों को ये वाला ट्रिक भी अच्छा लगा होगा, तो एक बार ज़रूर आप भी आजमा कर देखिए। और इसमें जो भी हम डाले थे एल्युमिनियम का जो बॉल्स है दोस्तों, वो जब आपको मिलेगा वो कपड़े के साथ वो रहता है, उसे आप निकाल लीजिए और उसे आप रख लीजिए। एक ही बार में आपको फेंकना नहीं है, इसे आप कई बार भी यूज़ कर सकते हैं। जब भी आप और धोएंगे तो आप इसे और डालिए, बहुत ही अच्छा ट्रिक्स है, इसे एक बार ज़रूर आजमा कर देखिएगा। तो ये देखिए फाइल जो है कुछ नहीं हुआ, इसे आप एक बार और यूज़ कर सकते हैं, क्या कई बार यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अगले टिप की तरफ चलते हैं। अगली टिप है आटा गूँथना को लेकर। तो ठंडियों के दिन में आटा गूँथना बहुत ज़्यादा परेशानी लगता है दोस्तों। जब आटा गूँथ लेते हैं फिर हाथ धोना पड़ता है, हाथ भी काफ़ी ठंडा ठंडा पानी से धो तो भी परेशानी। तो बहुत ही अच्छा टिप्स टिप्स है दोस्तों। इसके लिए आप क्या कीजिए, जैसे कि एक गिलास अगर आपके पास आटा है तो आधा गिलास पानी ले लीजिए, मतलब आटा का आधा पानी लेना है, दो गिलास आटा है तो एक गिलास पानी ले लीजिए ले लीजिए। तो देखिए एक गिलास पानी ले ली हूँ, इसमें थोड़ा सा घी या तेल आप डाल दीजिए, जिससे कि आटा बहुत सॉफ्ट और नरम बनेगा। और जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए, ये तो देखिए पानी में बॉयल आना शुरू हो गया, तो बस अब गैस को बंद कर देते हैं और ये जो आटा है उसे हम डाल देते हैं। और आटा को डालकर इसको अच्छे से मिला लीजिए और मिलाने के बाद हम इसे ढक के रख देंगे। और इसके बाद देखिए दोस्तों जब ये अच्छे से मिल जाए तो बस इसे हम तुरंत इसे ढक देंगे, जिससे कि गरम-गरम भाप में ये और अच्छे से आ, हो जाएगा ठंडा। जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसे अच्छे से हाथों से मिला लेंगे। तो करीब इसे पाँच से दस मिनट आप इसे ढक दीजिए, ऐसे खुला मत छोड़िए वरना एकदम सूखा सूखा सा आटा हो जाएगा। तो इसे कवर कर कर रखिए। ये देखिए गरम गरम जब रहता है तो हम इसे कवर करके रख देते हैं। और उसके बाद कुछ देर बाद जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए, एकदम ज़्यादा ठंडा भी नहीं, हल्का सा जब ठंडा हो जाए, पाँच या छः सात मिनट बाद आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद आप सारे आटे को ऐसे एक थाली वगैरह, परात वगैरह जिसमें भी आपको गूँथना है उसमें डाल दीजिए और ऐसे हाथों से सभी को अच्छे से मिलाइए। देखिए सभी अच्छे से बन, आटा जो है एकदम अच्छे से गूँथ जाता है दोस्तों, और हाथ आपका बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा और आटा जो है एकदम फटाफट मतलब तैयार हो जाता है। इसकी जब रोटी बनाएंगे वो भी काफ़ी अच्छी फुली फुली भी बनती है। एक बार इस ट्रिक को ज़रूर आजमा कर देखिएगा, बहुत ही अच्छी ट्रिक्स ट्रिक्स है ये वाली। तो इसे भी आप देखिएगा, क्योंकि ठंडियों के दिनों में काफ़ी ज़्यादा परेशानी होता है आटा गूँथने में, तो आप इस ट्रिक से इसे कर सकते हो। ये देखिए हाथों में आटा बिल्कुल भी नहीं लगा है, क्योंकि हमने इसमें तेल या घी थोड़ा सा डाले थे तो आटा जो है एकदम साफ़ सुथरा तैयार हो जाता है और हाथ जो है एकदम साफ़ रहता है, तो बिल्कुल भी आपको परेशानी नहीं होने वाला है। तो बहुत ही कमाल की ट्रिक्स है tricks है दोस्तों, इसे एक बार ज़रूर आजमा कर देखिएगा। अगर आप आटा गूँथने के लिए कोई और टिप्स आजमाते हैं तो वो मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो देखिए आटा तैयार है, इसे आप रोटी बनाकर यूज़ कर सकते हैं। तो इनमें से आपको सबसे अच्छी टिप्स कौन सा लगी है दोस्तों, मुझे कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, एक नए टिप्स और tricks के साथ हम फिर से नए वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।